नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया में फ़र्क ये है कि मेन स्ट्रीम मीडिया आपकी खबरें नहीं दिखाता है और दिखाता भी है तो तथ्यों को तोड़ मरोड़ के पेश करता है और नीचा दिखाने की कोशिश करता है। लेकिन दोस्तों, हम जैसे लोग हम जैसे लोग बहुजनों की खबरें भी दिखाते हैं, चिंता भी करते हैं। कोई प्रॉब्लम आए, कोई चुनौतियां आए, समस्याएं आए तो सिर्फ समस्या नहीं बताते, उसका समाधान, उसका सल्यूशन, उसका हल भी निकालने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, बहुजन समाज पार्टी अपने ही रिकॉर्ड तोड़ने के एक कदम दूर है। जी हां, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप दोस्तों। अब यहां बात रिकॉर्ड की हो रही है तो आंकड़े भी जाहिर तौर पर देने पड़ेंगे। और जहां तक दोस्तों आंकड़ों की बात है, आंकड़े तो हम देंगे ही, साथ ही आज बीएसपी को 20 सूत्री फॉर्मूला भी देंगे, क्योंकि जब समस्या आए तो उसे आंख बंद करके नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, उसका सामना करना चाहिए और उसके सॉल्यूशन के बारे में सोचना चाहिए। अब बीएसपी में अगर कमियां हैं तो एक्सेप्ट करने में कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत तब होगी जब उसे नजरअंदाज कर दिया जाएगा। दोस्तों, जब कोई बीमारी बहुत गहरी हो जाए और आप उसे नजरअंदाज करते चले जाते हैं तो उस बीमारी के घटने के चांसेस बहुत कम, उस बीमारी के गंभीर लक्षण सामने आ जाते हैं। अब बीएसपी में जो कुछ भी दिक्कतें हैं उस पर डिस्कशन करना दोस्तों बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि बीएसपी का हाल उत्तर प्रदेश में अन्य दलों की अपेक्षा काफ़ी खराब रहा था। बीएसपी एक बार फिर 2014 की तरह 2024 में एक भी सीट नहीं जीत पाई। बीते आठ चुनाव में पार्टी का जनाधार घटकर एक तिहाई हो गया है। लेकिन खास बात यह है कि बीएसपी ने जब उन्नीस सौ नवासी का चुनाव लड़ा था तो 9.93 फीसदी वोट मिले थे, जबकि इस बार चुनाव में केवल 9.39 फीसदी मत प्रतिशत हासिल हुआ है। दोस्तों, अगर मैं चुनाव दर चुनाव की बात करूं तो बीएसपी को सबसे कम वोट साल उन्नीस सौ इक्यानवे के लोकसभा के चुनाव में मिला था। उस चुनाव में बीएसपी को 8.70% वोट हासिल हुआ था। इसके बाद आपको जानकर हैरानी होगी दोस्तों, जब उन्नीस सौ छियानवे का लोकसभा का चुनाव आया तो बीएसपी का वोट बैंक जनाधार दोगुना हो गया।
और जानते हैं दोस्तों, उन्नीस सौ छियानवे में बीएसपी को बीस दशमलव छह एक प्रतिशत वोट शेयर हासिल हुआ था। इसके बाद बीएसपी ने दोस्तों पीछे मुड़कर नहीं देखा। उन्नीस सौ छियानवे के बाद लगातार बीएसपी का जो ग्राफ है बढ़ता चला गया। दो हज़ार सात तक बीएसपी का ग्राफ लगातार बढ़ता चला गया। अगर मैं उन्नीस सौ अट्ठानवे के लोकसभा के चुनाव की बात करूं तो इक्कीस फीसदी, उन्नीस सौ निन्यानवे के लोकसभा के चुनाव में इक्कीस फीसदी और दो हज़ार चार के चुनाव में पच्चीस फीसदी वोट शेयर बीएसपी को हासिल हुआ था। दोस्तों, अगर मैं साल दो हज़ार सात के विधानसभा चुनाव की बात करूं तो बीएसपी को साल दो हज़ार सात के चुनाव में पहली और अंतिम बार करीब इकतीस फीसदी वोट मिला था और मायावती जी के नेतृत्व में पूर्ण बहुमत की सरकार उत्तर प्रदेश में बनाई गई थी। इसके बाद साल दो हज़ार नौ के लोकसभा के चुनाव में बीएसपी को अट्ठाईस फीसदी, जी हां दोस्तों, अट्ठाईस फीसदी वोट शेयर हासिल हुआ था। दो हज़ार बारह के विधानसभा के चुनाव में छब्बीस फीसदी वोट शेयर हासिल हुआ था। लेकिन दोस्तों, बीएसपी के जनाधार में सबसे बड़ी टूट साल दो हज़ार चौदह के लोकसभा के चुनाव में देखने को मिली। करीब बीस साल बाद बीएसपी का जनाधार बीस फीसदी नीचे चला गया और इस चुनाव में पार्टी को केवल अठारह प्रतिशत वोट शेयर हासिल हुआ। इसके बाद साल दो हज़ार सत्रह के विधानसभा के चुनाव में बीएसपी को तेईस फीसदी वोट शेयर हासिल हुआ। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा के चुनाव में बीएसपी को बीस फीसदी वोट मिले। दो हज़ार बाईस के विधानसभा के चुनाव में बीएसपी को तेरह प्रतिशत वोट शेयर हासिल हुए। दो हज़ार चौदह के लोकसभा के चुनाव में बीएसपी को नौ दशमलव तीन नौ फीसदी वोट मिले। तो दोस्तों, इन आंकड़ों को अगर गौर से देखा जाए और बीएसपी के चुनावी इतिहास को अगर देखा जाए तो करीब तैंतीस सालों के बाद पार्टी का जनाधार दस फीसदी नीचे चला गया है। और ख़ास बात यह है कि दो हज़ार सात के मुकाबले पार्टी का जनाधार एक तिहाई हो गया है। तो ये है समस्या। अब प्रॉब्लम तो सबको पता होती है, लेकिन समाधान क्या हो? चुनौतियां हैं तो समाधान भी होना चाहिए। इसीलिए दोस्तों, देश के कोने-कोने से लोगों ने बहुजन समाज पार्टी को बीस सूत्री सुझाव भेजे हैं। मैं आपके सामने कुछ सुझाव रखना चाहता हूं। सुझाव है कि पार्टी को तीन सौ पैंसठ दिन इलेक्शन मोड में रहना होगा। पार्टी में महिला विंग, यूथ विंग, छात्र विंग, बाबा साहेब विंग, कांशीराम विंग राष्ट्रीय स्तर पर संगठित करना होगा। सभी समाज की भाईचारा कमेटी, पुरुष महिलाओं का संगठन राष्ट्रीय स्तर पर बूथ स्तर तक होना चाहिए। पार्टी में मजबूत आईटी सेल होना चाहिए। डीएस फोर और बामसेफ जैसे संगठन को फिर से सक्रिय किया जाए। बसपा का काडर पिछड़ा वर्ग, दलित वर्ग और अल्पसंख्यक वर्ग के बीच में राष्ट्रीय स्तर से लेकर ग्राम स्तर तक कैडर की पाठशाला साल के तीन सौ पैंसठ दिन चलनी चाहिए।
कांशीराम जी द्वारा चलाए गए अखबार बहुजन टाइम्स को फिर से शुरू किया जाए। बहन जी लगभग हर जिले में कम से कम दस दिन ठहर कर पिछड़े दलित मुसलमान बस्तियों का दौरा करें ताकि संगठन में मजबूती आ सके। जितने भी पिछड़े दलित मुसलमान वर्ग के नेता जो इधर उधर भटक रहे हैं उनको पार्टी में शामिल कर लिया जाए। जिलेवार जिस जिले में जिसकी संख्या अधिक हो उसकी उसको ही जिला अध्यक्ष घोषित किया जाए। खास तौर पर पिछड़ा दलित मुसलमान को ही इसकी जिम्मेदारी सौंपी जाए। बीएसपी के जितने भी आईएएस, आईपीएस, पीसीएस, जज, प्रोफेसर, डॉक्टर, वकील, टीचर, पार्टी, छोटी संगठन, सामाजिक कार्यकर्ता, किसान नेता, आंदोलनकारी, कारोबारी सब बुलाए जाएं, पार्टी में सम्मिलित करने का काम किया जाए। जितने भी अंबेडकरवादी संगठन, सामाजिक संगठन हों उनको भी पार्टी में शामिल किया जाए। पार्टी में 80 प्रतिशत युवाओं को पदाधिकारी बनाया जाए। पार्टी के आम कार्यकर्ताओं की शिकायत सुझाव के लिए एक प्लेटफॉर्म बहुत ज़रूरी है। चुनाव में हारे हुए सभी प्रत्याशियों की मीटिंग स्वयं बहन जी लें। देश या प्रदेश में कोई बड़ी घटना घटती है तो स्वयं बहन जी वहां का दौरा करें। पार्टी में भ्रष्ट प्रकार के पदाधिकारियों को चिन्हित कर उन्हें पदमुक्त किया जाए। कांशीराम जी के समकालीन नेताओं की घर वापसी होनी चाहिए। विरोधी पार्टियों को हराने के लिए नई और मजबूत रणनीति के साथ चुनावी मैदान में आएं। पार्टी के कार्यकर्ताओं से बहन जी सीधे संवाद करें। पार्टी में जितने भी बड़े पदाधिकारी हों, काडर बेस नेता हों। तो दोस्तों ये सुझाव बहुत ज़रूरी है बीएसपी के लिए, और अगर ये सुझाव मान लिया गया तो जैसे सत्ता 2007 में मिली थी 2027 में भी मिलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। हालांकि दोस्तों युवाओं को जोड़ने का काम शुरू किया जा रहा है। बहन जी सोशल मीडिया पर तो एक्टिव हैं, लेकिन ज़मीन पर कितना आएंगी ये भी देखना पड़ेगा। हालांकि अब उनके उत्तराधिकारी हो गए आकाश आनंद। आकाश आनंद कितनी सक्रियता से काम करेंगे ये भी देखना होगा। 27 दोस्तों 27 में बीएसपी को बड़ी परीक्षा देनी पड़ेगी। तो दोस्तों बड़ा सवाल ये है कि जैसे 2007 में सत्ता मिली थी बीएसपी को, क्या वो 27 में पूर्ण बहुमत की सरकार बना पाएगी? बना सकती है अगर दोस्तों ये सब चीज़ें दुरुस्त कर ली जाएं, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। बहरहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आप लोग क्या कहेंगे इस वीडियो को लेकर, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।